नमस्कार, मैं अमित आपका स्वागत करता हूं H T news dot co dot in में। आज आपको लेके आए हैं, किसानों को बहुत सारी समस्याएं आती हैं तो कि जो प्रदेश अध्यक्ष हैं से बात करते हैं और जानते हैं किसानों को हाल ही में कौन सी ज़्यादा समस्या आ रही है जिनके लिए वो लड़ रहे हैं। तो शुरू करते हैं वार्ता का सिलसिला। तो अपना पूरा परिचय दीजिए पहले।
नमस्कार, मैं देवेंद्र तिवारी, प्रदेश अध्यक्ष किसान मंच, उत्तर प्रदेश।
तो जैसे कि ये जो किसानों को इस समय समस्या आ रही है वो अनाज उपजाने में और अन्य
भाई साहब, अनाज के अलावा भी किसानों को तो हर चीज़ में दिक्कत है।
हम्म।
कोई ऐसी चीज़ बची ही नहीं जिसमें उनको प्रॉब्लम ना हो, चाहे उनका रहने की व्यवस्था हो, चाहे उनके भंडारण की व्यवस्था हो, चाहे उनकी मेडिकल की व्यवस्था हो, हर चीज़ इस टाइम किसानों की चरमराई हुई है।
ना हो।
और जो भी गवर्नमेंट आती है सिर्फ झूठे वादे करती है, किसानों के लिए कुछ नहीं करती है,
तो जैसा कि अभी हाल ही में सरकार ने किसानों के कर्ज माफ़ करे, तो उसके ऊपर आपका क्या कहना है, क्या उससे राहत नहीं मिली?
कुछ भी नहीं मिले। संपूर्ण कर्ज माफ़ी की बात हुई थी, ये नहीं होता किसी के चार आने माफ़ कर देने, किसी के एक रुपये माफ़ कर देना है। सरकार पूरी तरह से झूठ बोल रही है और उसके जितने भी कार्य हैं वो सब विफल हैं किसानों के लिए। जब भी हम लोग आंदोलन करने जाता, कोई भी सारे किसान संगठन जितने भी हैं मिल करके अभी दिल्ली में किया गया, उस पर लाठीचार्ज होती है, आतंकवादियों जैसा व्यवहार किया जाता है हम लोगों के साथ।
हम्म।
ये बहुत ही इनको 2019 में इसका भुगतना पड़ेगा।
तो 2019 के चुनाव में क्या मुंह तोड़ जवाब किसान देंगे सरकार को?
बिल्कुल देंगे। किसान इस बार तैयार बैठा है कि बस 19 का ही इंतज़ार कर रहा है, क्योंकि ये सुनने वाले लोग तो हैं नहीं। अभी चाहे आयुष्मान भारत रहा हो, सिर्फ योजनाएं ही हैं। आप आंकड़े उठा के देखिए कि कहाँ पे क्लेम हो रहे हैं, कहाँ पे बीपीएल की व्यवस्था हो रही है। सरकारी अस्पतालों से मरीज भगाए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री एक्सीडेंटल बीमा योजना जो चल रही थी उसमें क्या बुरा हाल है। एफआईआर आप बताइए, आपका लिखा जाएगा? कुत्ते ने काटा एफआईआर लिखा जाएगा? बंदर ने काटा लिखा जाएगा? सब किसानों को सिर्फ बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। और सरकारी जितनी भी सरकार है, सब सरकारी संस्थानों से, प्राइवेट सेक्टर से मिल करके लूटा जा रहा है।
तो एमएसपी भी लाए थे नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री, तो उससे क्या फ़ायदा नहीं हुआ किसानों को?
उनकी तो बात ही ना करो, पंद्रह लाख रुपए भी दे रहे थे। एमएसपी क्या देंगे, वो तो सिर्फ वादे करते हैं, वादे ही करते हैं, कुछ नहीं करते हैं।
तो ये थे हमारे साथ में किसान मंच के प्रदेश अध्यक्ष, जिन्होंने बताया कि किसानों को बहुत सारी समस्याएं आ रही हैं जिनके ऊपर सरकार कोई भी अपना ध्यान नहीं दे रही है। और इसका कारण एक बहुत बड़ा ये भी है कि जैसे कि पाँच साल सरकार को हो चुका है, लेकिन अभी तक के किसान को पूरी तरीके से कर्ज माफ़ी और अन्य सुविधाएं नहीं मिल सकी हैं। इसी के साथ मैं अमित आपसे इजाज़त चाहता हूँ। धन्यवाद।
ये बिल्कुल फ्री है।
सब्सक्राइब करिए हमारे ht news चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिलती रहे हमारी ताज़ी खबरें।